तो गाइज़ यहाँ पे अगर आप सभी लोगों को इंस्टाग्राम के एप्लीकेशन में इस तरीके से जो है प्रॉब्लम आती है, यहाँ पे लिखा रहता है could not create thread, we are sorry but something went wrong, please try again. तो अगर आपको इस तरीके से प्रॉब्लम आ रही है तो इस वीडियो में मैं आपको इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताने वाला हूँ कि कैसे आपको इसको सॉल्व करना है। तो आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए और अभी तक आपने लाइक नहीं किया है लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो चलिएगा इस वीडियो स्टार्ट करते हैं, मैं आपको बताता हूँ कि कैसे इसको सॉल्व करना है। तो इसको सॉल्व करने के लिए आपको फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले अपने फ़ोन में सेटिंग को ओपन कर लेनी है। सेटिंग को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको ऊपर की ओर स्लाइड करना है और दोस्तों यहाँ पे आपको एप्लीकेशन वाले ऑप्शन पे जाना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको मैनेज ऐप्स पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको सर्च बार पे क्लिक करनी है और यहाँ पे आपको जो है इंस्टाग्राम लिख लेना है ताकि ये जो एप्लीकेशन है वो आ जाए। तो आप उसको ओपन करिए। ओपन करने के बाद आप सबसे पहले क्लियर कैचे करिए स्टोरेज में जाके। क्लियर कैचे करने के बाद प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, बट कभी-कभी नहीं होती है। तो एप्लीकेशन परमिशंस पे जाइए और सारे के सारे परमिशंस आपको अपने फ़ोन में अलाउ कर लेनी है ताकि ये जो एप्लीकेशन है वो आपका सारा जो है यूज़ कर पाए। तो आप एप्लीकेशन में परमिशन में जाके सारे के सारे परमिशन अलाउ कर लीजिए और उसके बाद दोस्तों रेस्ट्रिक्ट डाटा यूसेज पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको जो है वाईफाई और मोबाइल डाटा वाले ऑप्शन को इनेबल कर देना है ताकि दोस्तों ये जो एप्लीकेशन है वो आपके फ़ोन में इंटरनेट यूज़ कर सके और कोई भी एरर आपको यहाँ पे देखने को ना मिले। तो इस तरीके से आप जो है इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे। और दोस्तों समय समय में आप सभी लोग अपने फ़ोन में इंस्टाग्राम का जो एप्लीकेशन है उसको अपडेट करते रहिए। कभी-कभी आप पुराना वर्जन का यूज़ करते हैं तो इस तरीके से एरर आ सकती है। तो गाइज़ अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।